नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को लेकर। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद से उनहत्तर हज़ार में उलटफेर के बारे में, शिक्षा मित्रों को लेकर, साथ ही साथ अगर बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण और B.Ed के साथ साथ अब कट ऑफ को लेकर भी डिटेल में हम बात करेंगे। साथ ही हम बात करने वाले हैं बेसिक की ट्रांसफर नीति के बारे में, एल टी ग्रेड, इसके अलावा एम पी वर्ग तीन शिक्षक भर्ती को लेकर। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। सीधे शुरुआत करते हैं मुद्दे की।
तो दोस्तों MPTET exam में अब थोड़ा ही समय बचा है और थोड़े से समय के अंदर बेहतरीन प्रिपरेशन के लिए आपके पास एक बेस्ट बुक होनी चाहिए। चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक आप सभी के लिए 100% आपके सिलेबस और पैटर्न को ध्यान में रखकर तैयार की गई है। अगर आप MPTET परीक्षा पास करना चाहते हैं तो ये बेस्ट बुक आपके 100% सिलेबस पर आधारित है। इसमें आपको ढाई हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस देखने के लिए मिलते हैं, चार सॉल्व पेपर और टेन प्रैक्टिस सेट के साथ। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस बुक में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए दिए जाते हैं और साथ ही साथ एग्जाम में आने वाले वो तमाम मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी मिलते हैं और उन सभी क्वेश्चंस की आप सभी के लिए सटीक और सही उत्तर माला देखने के लिए मिलती है और साथ ही साथ व्याख्यात्मक हल के साथ। चक्षु प्रकाशन की प्रैक्टिस सेट के साथ में आप सभी के लिए STUDY GUIDE भी आती है, सब्जेक्ट वाइज बुक भी आती है, गणित के लिए, English के लिए, Hindi, Sanskrit या किसी भी सब्जेक्ट के लिए आप परचेस करना चाहते हैं, इस बुक को आप परचेस कर सकते हैं chakshu dot com से। Chakshu book dot com के साथ साथ ये बुक आप सभी को Amazon, Flipkart, इसके अलावा और भी तमाम अलग अलग ONLINE वेबसाइट पर मिल जाएगी, या आप अपने नज़दीकी स्टोर से परचेस करना चाहते हैं तो वहां पर भी ये बुक अवेलेबल है, ONLINE ऑफलाइन दोनों जगह पर। अधिक जानकारी के लिए लिंक मैंने आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अपनी बेस्ट प्रिपरेशन को और मजबूत करने के लिए आज ही बुक को परचेस कर लें।
और सबसे पहली जो अपडेट आपके सामने देखने के लिए मिल रही है वो है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को लेकर। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से एक ऑर्डर दिया गया। ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं, अगर आप इसको ध्यान से समझें तो ये ऑर्डर संविधान पीठ का है, है ना। संविधान पीठ का ऑर्डर वैसे भी जब सुप्रीम कोर्ट का कोई नॉर्मल ऑर्डर जारी होता है, एक जज या दो जज की बेंच, मिनिमम एक तो होती नहीं है, दो जजेस की बेंच या तीन जजेस की बेंच के माध्यम से, तो वो पूरे तरीके से नियम बन जाता है। अब जब संविधान पीठ किसी आदेश को देती है तो वो आदेश तो कहीं ना कहीं और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। अब इसी के संबंध में जब यहाँ पे ये आदेश दिया गया, इस आदेश के बाद से चीज़ें बहुत सारी अलग-अलग आपके सामने हैं। सरकारी नौकरी में भर्ती प्रक्रिया के बीच में नहीं बदली जा सकती, ऐसा कहना है सुप्रीम कोर्ट का। शीर्ष कोर्ट ने कहा ऐसा तभी संभव है जब मौजूदा नियम इसकी अनुमति देते हों। दोनों बातें अलग हैं। मौजूदा नियम क्या होता है मैं आपको बताता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने भर्ती प्रक्रिया से जुड़े एक महत्वपूर्ण फैसले में कहा कि सरकारी नौकरियों में नियुक्ति के खेल के नियम बीच में नहीं बदले जा सकते हैं। सीजेआई जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने नेतृत्व की पांच जजों की संविधान पीठ में कहा कि भर्ती प्रक्रिया में आवेदन आमंत्रित करने वाले विज्ञापन जारी करने से शुरू होती है और रिक्तियों को भरने के साथ ही समाप्त हो जाती है। पीठ में जस्टिस जो यहाँ पे जितने भी जजेस थे उनके नाम लिखे हुए हैं। मुद्दे की बात यह है कि पीठ ने सर्वसम्मति से कहा कि भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ में अधिसूचित चयन सूची में शामिल होने के पात्रता मापदंडों के बीच में नहीं बदला जा सकता है जब तक मौजूदा नियम इसकी अनुमति न दें या जो विज्ञापन मौजूदा नियम के विपरीत ना हो और इसकी अनुमति देता हो। कई बार दे, देखा होता है ना आपने कि विज्ञापन जारी किया जाता है, उसमें लिख दिया जाता है कि पदों की संख्या घट सकती है, बढ़ सकती है, तो विज्ञापन उसकी अनुमति दे रहा है ना एक तरीके से, तो तभी तो बदल सकते हैं। या ये कह दिया जाए कि भाई विज्ञापन में ये चीज़ें बढ़ाई जा सकती, घटाई जा सकती है, तो हो सकता है। कई बार विज्ञापन में लिख दिया जाता है कि आपकी एक परीक्षा भी हो सकती है, दो परीक्षा भी हो सकती है। अब वो डिपेंड करेगा कंडीशन के ऊपर। अगर एक परीक्षा ली गई तो भी सही है, दो ली गई तो भी सही है, क्योंकि विज्ञापन इसकी अनुमति देता है। तो ये होता है विज्ञापन का अनुमति देना या मौजूदा नियम को अनुमति मिलनी। जस्टिस मिश्रा ने कहा कि यदि मौजूदा नियम या विज्ञापन के तहत मानदंडों में बदलाव की अनुमति है तो उसे संविधान के अनुच्छेद चौदह की आवश्यकता को पूरा करना और मनमानी होने की कसौटी पर खरा उतरना होगा। पीठ ने कहा कि मौजूदा नियम के अधीन भर्ती करने वाली एजेंसी पूरी प्रक्रिया उसके तार्किक निष्कर्ष के तक पहुंचाने की उचित कदम उठा सकती है। बस शर्त है कि प्रक्रिया पारदर्शी और गैर भेदभावपूर्ण, गैर मनमाना और उसके उद्देश्य की प्राप्ति के साथ तार्किक हो। उम्मीदवारों को चकित करने के लिए नियम को नहीं बदला जा सकता है। अब यहाँ पे संविधान का जो निष्कर्ष है वो आप समझें। लिखा हुआ है कि भर्ती प्रक्रिया में आवेदन मांगने से शुरू होती है, बस रिक्तियों के साथ समाप्त हो जाती है। चयन के पात्रता नियमों में बदलाव नहीं किया जा सकता है, यह केवल तभी है जब कोई मौजूदा नियम इससे संबंधित हो। तो ये वही बातें लिखी हुई जो आपके सामने है। पाँचवें नंबर में लिखा है कि मंजूश्री निर्णय अच्छा कानून है, वह इसको गलत नहीं है। इसको लेकर एक मंजूश्री का ऑर्डर है। अगर आपने उनहत्तर हज़ार में पढ़े होंगे तो आपको पता होगा, नहीं पढ़े तो मुश्किल है। चयन सूची आने के बाद उम्मीदवार की नियुक्ति को लेकर पूर्ण अधिकार प्राप्त नहीं हो जाता है, यानी कि चयन सूची आने के बाद होता है ना कि सबको नौकरी मिल जाए, ये तो संभव नहीं है, क्योंकि उसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें आपके सामने आती हैं। क्योंकि आपने उनहत्तर हज़ार में भी देखा था, सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ की चयन सूची आई थी, क्या सबको नौकरी मिली? किसी के नंबर गलत, किसी का डॉक्यूमेंट गलत, और भी बहुत सारी चीज़ें थी, तो ये भी एक अलग मामला है। अब इसी बीच यूपीपीएससी के माध्यम से भी कुछ बदलाव किए जा रहे हैं। आप जानते हो यूपीपीएससी को लेकर भी उन्होंने आर ओ आर ओ के अंदर बदलाव कर दिए विज्ञापन जारी करने के बाद, बाद में उन्होंने शुद्धि पत्र जारी कर दिया, वो बात अलग है। अब उनहत्तर हज़ार को लेकर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला भी इसी से संबंधित है। अगर संविधान पीठ ये कहती है कि विज्ञापन आने के बाद नियम बदले बदले नहीं जा सकते या पात्रता मापदंडों में बदलाव नहीं किया जाता, तो उनहत्तर हज़ार में बदलाव नहीं हुआ था, ये सच है। क्योंकि एक बदलाव तो ये हो गया कि उनहत्तर हज़ार में सरकार ने चालीस पैंतालीस लगाया होता है ना, उन्होंने अड़सठ हज़ार पाँच सौ में चालीस पैंतालीस लगाया था, लेकिन उनहत्तर हज़ार के समय चालीस पैंतालीस नहीं लगाया था।
या यूँ कहें कि कोई कट ऑफ ही नहीं लगाया था। उन्होंने पहली बार कट ऑफ को इंट्रोड्यूस किया था, जिसको आप कह सकते हैं पासिंग मार्क्स या क्वालिफाइंग मार्क्स। लेकिन 40-45 के बजाय उन्होंने सीधा 60-65 कर दिया। शिक्षा मित्रों ने इसको लेकर सिंगल बेंच, डबल बेंच से लेकर हाई कोर्ट तक, सुप्रीम कोर्ट तक लड़ाई लड़ी। बाद में उनको जीत मिली, कभी हार मिली, है ना। लेकिन अंततः जो हुआ वो हार ही थी। अब यहाँ पर जो शिक्षा मित्र हैं उनका कहना है कि जब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के समय सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा आदेश दिया था, तो आज सुप्रीम कोर्ट उस बात को कैसे कह सकती है, क्योंकि उसी समय पर उनहत्तर हज़ार के समय पर ये कहावत आपने बहुत सुनी होगी, है ना, कहते थे ना आप सभी के लिए कि खेल के नियम बीच में नहीं बदले जा सकते हैं। तो वहाँ पे उनहत्तर हज़ार के समय कहा जाता था कि ये खेल नहीं, ये छात्रों का भविष्य है। अब सरकार और कोर्ट खुद जा कर के आ, कल की कल की तारीख में दिए गए ऑर्डर को लेकर खुद सुप्रीम कोर्ट के जजेस कह रहे हैं कि खेल के नियम बीच में नहीं बदले जा सकते हैं, है ना। तो अब चीज़ें चेंज हो जाती हैं, जब मामले बार बार सुप्रीम कोर्ट अलग अलग तरह के जाते हैं तो बदल जाती हैं चीज़ें। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अंदर जो कल की तारीख में आदेश दिया गया है, इसको लेकर शिक्षा मित्रों का कहना है कि हम इस आदेश के आधार पर उनहत्तर हज़ार को चैलेंज करेंगे। अब क्या कुछ होगा ये देखना महत्वपूर्ण है, क्योंकि शिक्षा मित्रों के माध्यम से लगातार और बार-बार इस मामले को कहीं ना कहीं चैलेंज करने की कोशिश तो की जा रही है, लेकिन जब तक कुछ फाइनल नहीं हो जाता, जब तक कोई आ, कह सकते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर आ, कोई ऑर्डर नहीं आ जाता, उससे पहले शिक्षा मित्रों के लिए ज़्यादा कुछ होगा नहीं, क्योंकि B.Ed को लेकर भी ऑर्डर आ गया है, शिक्षा मित्रों ने उसको भी चैलेंज करने की तैयारी की है, हालांकि चैलेंज भी कर दिया है लेकिन सुनवाई नहीं हुई है B.Ed के ऑर्डर को लेकर। उसके बाद में दूसरी चीज़ कट ऑफ को लेकर है, जो कल की तारीख में ऑर्डर आया, इसके आधार पर कट ऑफ को लेकर भी चैलेंज किए जाने की तैयारी की जा रही है। आरक्षण को लेकर मामला पहले से सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है। अब ये तीनों चीज़ें प्ले में आ गई हैं, देखना ये होगा कि किस पे फाइनल ऑर्डर आता है। आरक्षण पर तो शायद आ ही जाएगा, बाकी दो अभी पेंडिंग में है, B.Ed और कट ऑफ को लेकर। तो ये तो बात हो जाती है उनहत्तर हज़ार को लेकर। इसी के साथ अगर बात की जाए बेसिक में जो ट्रांसफ़र नीति है उसको रद्द कर दिया गया है। हाई कोर्ट ने रद्द की बेसिक शिक्षकों की तबादला नीति। अदालत ने कहा कि इसका प्रावधान मनमाने और भेदभावपूर्ण है। ये मामला जो था इस नीति जारी रखा गया है। हर बार जूनियर अध्यापक स्थानांतरण द्वारा समायोजित होता होता रहेगा और सीनियर जहां हमेशा वहीं बना रहेगा। अब ये जो मामला है थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लेना, जो संबंधित अभ्यर्थी है, मैं इसको पढ़ूंगा नहीं, वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। बहुत काम की चीज़ है अगर आप शिक्षक हैं तो, या बनने के लिए जानना चाहते हैं तो। तो ये तो वही बात आ गई कि भाई भर्ती प्रक्रिया के बीच में नियम नहीं बदले जा सकते, यूपी में बदले गए हैं। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती चयनित अभ्यर्थियों ने नियुक्ति को लेकर दिया धरना। माध्यमिक विद्यालयों में एलटी ग्रेड चयनित प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों ने बृहस्पतिवार को धरना दिया। अभ्यर्थियों की मांग है कि अभ्यर्थियों ने बताया कि लगभग 433 अभ्यर्थी 16 महीने से नियुक्ति के लिए माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के चक्कर काट रहे हैं, लेकिन अभी तक इनको नियुक्तियां नहीं दी गई हैं। Thank you for watching this video.